Hello everyone, this is Anuj Verma and welcome on our YouTube channel VAP Study Point. Please like, share and subscribe our YouTube channel VAP Study Point. तो प्रीवियस वीडियो में हम PRONOUN पढ़ रहे हैं। तो PRONOUN में हमने दो वीडियो हो गई हैं PRONOUNS की हमारी। तो फर्स्ट वीडियो में हमने इंट्रोडक्शन और पर्सनल PRONOUN किया था और सेकंड वीडियो में हमने इंट्रोगेटिव और डेमोनेस्ट्रेटिव PRONOUN पढ़ा था। तो आज हम RELATIVE PRONOUN पढ़ेंगे। This is the third video of pronoun. तो what is the RELATIVE PRONOUN? तो RELATIVE PRONOUN क्या होता है हमारा, देखिए इसकी डेफिनेशन लिखी हुई है आपके सामने। A RELATIVE PRONOUN is a word that introduce a dependent और relative clause and connects it to independent clause, it called RELATIVE PRONOUN. ठीक है दोस्तों, यानी कि ऐसे PRONOUN जो कि अपने पहले प्रयुक्त हुए NOUN क्लोज को कनेक्ट करता हो या उन्हें रिलेट करता हो, या फिर कह सकते हैं आप दो सेंटेंस को जोड़ता हो, उसे RELATIVE PRONOUN कहते हैं। यानी कि दो सेंटेंस को रिलेट करता हो। कैसे करता हो? जैसे कि मैं कहता हूँ वह आदमी जिसने मेरा पर्स चुराया था, the man who stolen my purse. तो इस तरीके से हम बोल सकते हैं हु, हु ने यहाँ पे रिलेटिव यानी रिलेट करने का काम किया है। तो हु क्या हो जाएगा हमारा, RELATIVE PRONOUN हो जाएगा। तो इस तरीके से ही RELATIVE PRONOUN देखते हैं कौन कौन से होते हैं। तो ये हमारे RELATIVE PRONOUN है हु, हुम, वाट, दैट और हुज, यानी कि ये हमारे सब क्या हैं, ये RELATIVE PRONOUN है। ठीक है दोस्तों, तो RELATIVE PRONOUN who, who कहाँ यूज होता है हमारा, who used as a verbs subject. ठीक है, यानी कि वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में हु को प्रयोग करते हैं हम। उसके बाद हुम देखते हैं हम, हुम का प्रयोग कहाँ करते हैं हम, तो whom used as a verbs object. तो हुम का प्रयोग हम ऑब्जेक्ट के वर्ब की तरह, यानी कि वर्ब के ऑब्जेक्ट की तरह करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इन दोनों को हम प्रेफर कहाँ करते हैं, ये रेफर होते हैं हमारे पर्सन के लिए, यानी रेफर टू अ पर्सन, इन्हें ह्यूमन के लिए, ह्यूमन बीइंग के लिए प्रेफर करते हैं। लिखा हुआ है हमारा ह्यूमन बीइंग के लिए इन्हें प्रेफर करते हैं ये दोनों। वाट हमारा, वाट देखते हैं तो what refer to a non living things. तो वाट हमारा नॉन लिविंग थिंग्स, थिंग्स के लिए यूज होता है। दैट देखते हैं, that refers to a person, animal और थिंग। ये हमारा पर्सन के लिए भी यूज किया जा सकता है, एनिमल के लिए भी और थिंग के लिए भी। ये जब किया जाएगा तीनों के लिए, जब यानी कि एक सेंटेंस में अगर हमारा मान लीजिए क्या एक सेंटेंस में हमारा डॉग लिखा हुआ है और एक सेंटेंस में हमारा किसी भी आदमी का नाम लिखा हुआ है, राम लिखा हुआ है जैसे, तो इन दोनों को अगर रिलेट करना चाहेंगे हम तो ये किससे होंगे, ये हमारे यहाँ पे दैट लगा के इन्हें रिलेट करेंगे। ऐसे ही हुज है, तो हुज को कैसे रिलेट करेंगे हम, यानी हुज किस तरह से प्रयोग होता है हमारा, तो ये पोजेशन दिखाता है हमारा। क्या दिखाता है, ये हमारा पोजेशन दिखाता है। तो आपकी समझ में आ गया होगा। ऐसे प्रोनाउंस मैं एक बार और बता देता हूँ आपको, ऐसे वर्ड्स जो कि अपने, सॉरी ऐसे वर्ड्स नहीं, ऐसे प्रोनाउंस जो कि अपने पहले प्रयुक्त हुए नाउन्स क्लोज को कनेक्ट करता हो या फिर दो सेंटेंसेस को कनेक्ट करता हो, तो उन्हें क्या कहते हैं हम, RELATIVE PRONOUNS कहते हैं। तो RELATIVE PRONOUNS हमारे कौन कौन से होते हैं, who, whom, what, that, whose. तो आपकी समझ में आ गया होगा। अब इनके हम एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आइए दोस्तों हु और हुम के एग्जाम्पल देखते हैं। तो हु को मैंने बताया था कि ये एक सब्जेक्टिव के लिए, सब्जेक्ट के लिए प्रयोग किया जाता है और हुम जो है ऑब्जेक्ट के लिए प्रयोग किया जाता है, और दोनों ही ह्यूमन बींग्स के लिए यूज किए जाते हैं। तो इनके एग्जाम्पल देखते हैं हम, जैसे I meet I meet Rohan who has just come. तो यहाँ आपको क्या दिख रहा, मैं, मतलब मैं रोहन से मिला जो अभी अभी आया था, ठीक है। तो यहाँ क्या है, आई मीट रोहन, मैं रोहन से मिला जो अभी अभी आया था। तो यहाँ पे रोहन एक सब्जेक्ट है, क्योंकि यहाँ रोहन काम कर रहा है, रोहन ही आया है, क्योंकि किसी कोई और काम करने वाला दिख नहीं रहा है, यहाँ पे डूअर नहीं दिख रहा है, तो रोहन ही आया है, तो मैं उससे ही मिला, ठीक है। तो रोहन अभी आया है। तो हम यहाँ नेक्स्ट देखते हैं, I meet Rohan whom you invited, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ देखते हैं आई मीट रोहन, मैं रोहन से मिला जिसे तुमने इनवाइट किया था। तो यहाँ पर रोहन ने कोई काम नहीं कर रखा है, जैसे दिख रहा है आपको रोहन, आई मीट रोहन, मैं रोहन से मिला जिसको तुमने बुलाया था, इनवाइट किया था। तो यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है, रोहन कोई काम नहीं कर रहा है, काम कर रहे हैं आप। तो यहाँ पे रोहन एक ऑब्जेक्ट हो जाएगा हमारा, ठीक है दोस्तों। क्या हो जाएगा, रोहन ऑब्जेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे हुम क्या कर रहा है हमारा, ऑब्जेक्ट को रिलेट कर रहा है, और हु यहाँ पे हमें सब्जेक्ट को रिलेट कर रहा है, ठीक है दोस्तों। तो आपके समझ में आ गया होगा कि हु कहाँ पे प्रयोग किया जाता है और हुम कहाँ पे प्रयोग किया जाता है। अब नेक्स्ट एग्जांपल में देखते हैं हम, this is the girl who works hard. तो यह वह लड़की है जो हार्ड वर्क करती है, यानी कि कठिन परिश्रम करती है। तो दिस इज़ द गर्ल, तो यहाँ पे क्या है, गर्ल काम कर रही है, तो यहाँ पे लड़की काम करती हुई दिखा दिखाई जा रही है ना, तो लड़की डूअर है यहाँ पे, तो डूअर है तो क्या होगा, सब्जेक्ट होगा ना हमारा। तो यहाँ पे गर्ल क्या हो जाएगा हमारा, सब्जेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, सब्जेक्ट, क्योंकि देखो यहाँ पे this is the girl who hard work, यह वह लड़की है जो हार्ड वर्क करती है। तो यहाँ पे लड़की क्या कर रही है, काम कर रही है ना, तो लड़की काम कर रही है तो वो सब्जेक्ट हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट में देखते हैं, this is the girl whom all praise, ठीक है। तो यानी कि यह वह लड़की है जिसकी सभी तारीफ करते हैं, क्या करते हैं, सभी तारीफ करते हैं। तो यहाँ लड़की क्या हो जाएगा हमारा, ऑब्जेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ऊपर वाले सेंटेंस में लड़की मेहनत कर रही थी और नीचे वाले सेंटेंस में लड़की कुछ नहीं कर रही है, तो लड़की क्या है हमारा, लड़की कुछ नहीं कर रही है, यानी कि सब उसकी तारीफ करते हैं। तो यहाँ पे ऑल हमारा सब्जेक्ट हो जाएगा, तो लड़की हमारी क्या हो जाएगी, ऑब्जेक्ट हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे डूअर लड़की नहीं है, डूअर ऑल है हमारे। ठीक है दोस्तों, क्या है, डूअर ऑल है हमारे, तो लड़की काम नहीं कर रही है, यहाँ लड़की के ऊपर काम हो रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि ये हमारा ऑब्जेक्ट हो जाएगा गर्ल। उसके बाद नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, the man who lived there died yesterday. तो क्या है, यहाँ पे हमें कोई मैन के ऊपर जो है, यहाँ मैन आएगा दोस्तों, मिस्टेक हो गया, तो मैन, यहाँ मैन हमारा डूअर है, क्योंकि हमें यहाँ कोई इसके ऊपर आ, काम करने वाला नहीं दिख रहा है, तो मैन ही है। एक आदमी था, एक आदमी जो वहाँ रहता था वो कल मर गया, तो आदमी ही रहता था वही मर गया, तो यहाँ पे क्या है हमारा कोई और डूअर नहीं है, तो मैन ही है ना, तो मैन क्या हो जाएगा हमारा सब्जेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, सब्जेक्ट। अब नेक्स्ट देखते हैं, I found my friend who recognised me at once, यानी कि मैंने, मैं अपने दोस्त से मिला जो कि जिसने मुझे एक बार में पहचान लिया। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे फ्रेंड है, माय फ्रेंड, तो फ्रेंड पहचान रहा है, मैंने तो कुछ नहीं किया, फ्रेंड ने पहचानना, तो फ्रेंड क्या हो जाएगा हमारा सब्जेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, फ्रेंड हमारा सब्जेक्ट हो जाएगा, क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ मैंने कुछ नहीं किया, मेरे फ्रेंड ने किया, मुझे पहचानने का काम किया उसने, तो यहाँ क्या हो जाएगा, फ्रेंड सब्जेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे डूअर कौन है, सब्जेक्ट है, तो ये डूअर कौन है, फ्रेंड है, तो यही सब्जेक्ट हो जाएगा। अब आगे देखते हैं हम, Meera is the girl whom he loves, तो मीरा वह लड़की है जिससे वह प्यार करता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ क्या है, मीरा, मीरा कोई काम थोड़ी कर रही है यहाँ, मीरा आपको कुछ करती हुई नज़र नहीं आ रही है, बल्कि वो करता हुआ नज़र आ रहा है, तो वह प्यार करता है उससे, तो यहाँ पे गर्ल क्या हो जाएगा हमारा, ऑब्जेक्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑब्जेक्ट हो जाएगा, क्योंकि आपको दिख रहा होगा लड़की यहाँ पे कोई काम नहीं कर रही है, यानी कि ही कर रहा है, तो ही सब्जेक्ट हो जाएगा हमारा, ही डूअर हो जाएगा। तो यहाँ गर्ल है, गर्ल हमारा कोई भी काम नहीं कर रही है, तो ये इसके ऊपर काम हो रहा है। मैंने क्या बताया था आपको, NOUN में पढ़ा होगा आपने जो प्रीवियस वीडियो देखी होंगी, यानी कि ऑब्जेक्ट वो होता है जिसके ऊपर काम होता है, यानी कि over which done, over which work done, over which work done. तो इसे आप याद रखना, क्या होता है हमारा सब्जेक्ट, जिसके ऊपर काम होता है, ओवर विच डन। तो यहाँ पे जिसके ऊपर काम हो रहा है वो हो जाएंगे हमारे ऑब्जेक्ट, और जो काम कर रहा है, काम करने वाला है, डूअर है, वो क्या हो जाएंगे हमारे सब्जेक्ट। इसी तरीके से यहाँ पे है। ठीक है, तो यूज ऑफ विच देखते हैं हम RELATIVE PRONOUN में। तो यूज ऑफ विच का, विच का प्रयोग हम कहाँ करते हैं, तो which is used for animal, non living things और एंड ह्यूमन बींग्स। ठीक है दोस्तों, कहाँ कहाँ हम एनिमल के लिए करते हैं, नॉन लिविंग थिंग के लिए करते हैं, और जो नॉन ह्यूमन बीइंग के लिए करते हैं हम यूज का प्रयोग। ये हमारा पूरा फ्रेज को रिलेट करने के लिए भी, फ्रेज को रिलेट करने के लिए भी यूज करते हैं, फ्रेज को रिलेट करने के लिए भी इसका यूज करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो हम क्या करेंगे, इसका एग्जाम्पल देखेंगे। The book which you bought is helpful. The book, देखिए, the book which you bought is helpful. तो जौन सी बुक आपने खरीदी थी, जो है, जो बुक आपने खरीदी थी वह हेल्पफुल है। ठीक है, तो यहाँ क्या है, विच बुक है हमारा, तो बुक क्या है, नॉन लिविंग थिंग है, तो एक विच इसे रिलेट कर रहा है, तो किससे रिलेट करेगा, विच बुक से तो रिलेट करेगा। The book which you bought is helpful, यानी कि वह बुक जो आपने खरीदी थी, जो आपने खरीदी थी वह हेल्पफुल है। ठीक है दोस्तों, अब आगे देखते हैं। This is the house which belongs to me, यह वह घर है जो, यानी कि यह वह घर है जो मेरा है। ठीक है, तो यहाँ क्या हो रहा है, हाउस, तो this is the house which belongs to me, तो हाँ यहाँ पे विच लगा हुआ है, तो यह किसे रिलेट करेगा, ये हाउस को ही तो रिलेट करेगा कि यह वह हाउस है जो, यह वह हाउस है जो मेरा है, या मुझसे बिलोंग करता है या मेरा है। ठीक है, तो यह विच किससे रिलेट करेगा, हाउस से रिलेट करेगा हमारा। अब नेक्स्ट देखते हैं हम, this is the dog which bite me, तो ये क्या है, दिस इज द डॉग, तो यहाँ पे डॉग हमारा क्या है, मतलब डॉग हमारा नॉन लिविंग थिंग ही तो है एक। हम कॉम्पिटिटिव, कॉम्पिटिटिव इंग्लिश में जो है हु का प्रयोग, यहाँ आप कह सकते हैं डॉग एक लिविंग थिंग है क्योंकि इसमें ये जीवित होता है, तो यहाँ पे हम हु का प्रयोग नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि कंपटीशन, कॉम्पिटिटिव इंग्लिश में जो है हम केवल ह्यूमन बीइंग के लिए ही हु का प्रयोग करते हैं। किसके लिए? ह्यूमन बीइंग के लिए, ह्यूमन बीइंग के लिए ही हु का प्रयोग करते हैं, ना कि एनिमल के लिए। ठीक है दोस्तों, आप बोलचाल की भाषा में बेसिकली कर सकते हैं, बोलचाल की भाषा में न्यूज़पेपर में अखबार में होता है बेसिकली, लेकिन कॉम्पिटिटिव इंग्लिश में डॉग के साथ में हु का प्रयोग नहीं कर सकते हैं हम, ये गलत होगा हमारा, इससे हमारा सेंटेंस सुपरफ्लुअस बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ डॉग के लिए हम विच का प्रयोग करते हैं। क्या करते हैं? विच का प्रयोग करते हैं। तो अब आगे देखते हैं हम, I have seen the car which was black. क्या? I have seen the car which was black, यानी कि मैंने एक कार देखी जो काली थी, ठीक है, यानी काले रंग की थी या ब्लैक रंग की थी। तो यहाँ पर कार है तो विच भी लिखा हुआ है, तो किससे रिलेट करेगा विच? विच हमारा कार से रिलेट करेगा, क्योंकि वह I have seen the car जो काली थी, मैंने वह कार देखी जो काली थी। तो यहाँ क्या है, कार हमारा नॉन लिविंग थिंग है, तो इसलिए विच का यूज होगा, ना कि हु का यूज होगा। तो आगे देखते हैं हम, the flowers, the flowers sorry the flowers which grow in this garden are not for sale, यानी कि जो फूल जो हैं गार्डन में उग रहे हैं बेचने के लिए नहीं है। तो यहाँ पे फॉलोअर्स भी, फ्लो-, फॉलोअर्स क्या है हमारे, ये जो फ्लावर्स हैं यानी फूल है हमारे, तो ये क्या हैं, ये नॉन लिविंग थिंग की तो है हमारी, ये ह्यूमन बीइंग थोड़ी हैं। तो ह्यूमन बीइंग के लिए हम हु का यूज कर सकते हैं और जो है नॉन लिविंग थिंग के लिए विच का प्रयोग करते हैं। तो दोस्तों आपको विच का प्रयोग भी समझ में आ गया होगा। अब दो, दो और तीन सेंटेंस और देखते हैं हम जो कि पूरे फ्रेज को, अ, डिनोट करते हैं, पूरे फ्रेज को रिलेट करते हैं। तो देखते हैं दोस्तों विच का प्रयोग हम जो है पूरे फ्रेज को रिलेट करने के लिए कैसे करते हैं। तो ये कुछ एग्जाम्पल लिखे हुए हैं, आप पढ़ लीजिए और फिर कमेंट करके बताइए कि कहाँ पे हो रहा है विच का प्रयोग, कौन से फ्रेज के लिए हो रहा है। तो हम बताते हैं आपको। The girl was said to be drunk which was not the case. तो इसका हिंदी मीनिंग होगा वह लड़की, मतलब कहा गया था वह लड़की ड्रंक है, पर which was not the case यानी सब झूठ था, ऐसा कोई मैटर नहीं था। तो ये क्या है, विच हमारा this is the, the girl was said to be drunk, यानी का ये पूरा फ्रेज हमारा the girl was said to be drunk यानी कहा गया था लड़की ड्रंक है। तो ये पूरा फ्रेज हो गया हमारा। आपको दिख रहा होगा the girl was said to be drunk यानी वह कहा गया था वह लड़की ड्रंक है। तो which was not the case, जो कोई जो बात यानी झूठ थी, ठीक है। तो यहाँ क्या विच हमारा पूरे फ्रेज के लिए, ये पूरा फ्रेज लिखा हुआ है हमारा, तो विच इसके लिए प्रयोग किया गया है यहाँ पे। तो आगे देखते हैं नेक्स्ट में, he said he saw me in the garden, उसने कहा था कि उसने मुझे गार्डन में देखा था। तो यहाँ पे क्या है, he said he saw me in the garden which was a lie, जो कि एक झूठ था। क्या, जो कि एक झूठ था। उसने कहा था उसने मुझे गार्डन में देखा था। तो ये क्या है, ये पूरा फ्रेज है हमारा, फ्रेज हो गया ना ये पूरा। He said he saw me in the garden, उसने कहा, उसने कहा था कि उसने मुझे गार्डन में देखा था। तो विच वाज अ लाई, यह झूठ था। तो यह झूठ था। तो क्या है यहाँ विच, विच हमारा किसके लिए प्रयोग हुआ, पूरे फ्रेज के लिए। ये पूरा फ्रेज हमारा इसके लिए प्रयोग हुआ है, ना कि एक व्यक्ति के लिए या पर्सन के लिए प्रयोग हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट हमारा you are here which is fortunate for me, आपका यहाँ होना यानी आपका यहाँ उपस्थित होना मेरे लिए भाग्य की बात है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे यू के लिए विच का प्रयोग नहीं हुआ है। आप सोचेंगे यू आ गया, यू आर हेयर कि आप यहाँ हैं, मतलब आपके लिए विच का प्रयोग हुआ है। तो यहाँ पे आपके लिए विच का प्रयोग नहीं हुआ है, यहाँ पे पूरा प्रयोग जो है पूरे फ्रेज के लिए हुआ है। विच का प्रयोग किसके लिए, यू आर हेयर, तुम्हारे यहाँ यानी आपके यहाँ उपस्थित होने के लिए मेरे दुर्भाग्य की बात है। तो ये पे क्या विच, विच जो है पूरा फ्रेज है हमारा एक, यू आर हेयर यानी कि आप नहीं हो, आपको उपस्थित होना, ये पूरा फ्रेज है कि इसके लिए विच का इस्तेमाल किया गया है यहाँ पे। तो आपके समझ में आ गया होगा विच का प्रयोग कहाँ कहाँ होता है। एक तो आप नॉन लिविंग थिंग्स और नॉन ह्यूमन बीइंग के लिए करते हैं, एनिमल्स के लिए भी विच का प्रयोग होता है और पूरे फ्रेज के लिए भी विच का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अब दोस्तों हम यूज ऑफ हुज देख लेते हैं। हुज का प्रयोग कहाँ करते हैं, यूज ऑफ हुज। तो हुज का प्रयोग हम बेसिकली पोजेशन के लिए करते हैं, यानी जब किसी का हक या अधिकार दिखाना हो, पोजेशन दिखाना हो, तो वहाँ पे हम हुज का प्रयोग करते हैं। तो हुज सो पोजेशन, यानी कि पोजेशन दिखाता है हुज। ठीक है, तो इसके एग्जांपल देख लेते हैं हम। ठीक है दोस्तों, तो एग्जांपल हैं this is the boy whose father lives in London. तो यहाँ पे आपको लग रहा होगा कि पोजेशन दिख रहा है इस सेंटेंस में, कैसे? दिस इज़ द बॉय, यह लड़का जिसके फादर, यानी कि ये हु किससे रिलेट करेगा, बॉय से, सॉरी हुज किससे रिलेट करेगा, बॉय से करेगा, क्योंकि वह लड़का जिसके father, father lives in London, जिसके फादर लंदन में रहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हुज किससे रिलेट कर रहा है, बॉय से रिलेट कर रहा है, जिसके फादर लंदन में रहते हैं। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हुज जो है हमारा बॉय से रिलेट कर रहा है, तो क्या हो जाएगा, ये हमारा RELATIVE PRONOUN हो जाएगा। तब ये पोजेशन भी शो कर रहा है हमारा। ठीक है, तो the boy whose family always support you is my friend. तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पोजेशन दिख रहा है, दिख रहा होगा आपको पोजेशन हुज लगा हुआ है, तो हुज क्या दिखाता है हमारा, पोजेशन दिखाता है। तो द बॉय, यहाँ पे बॉय का जो है, बॉय का अधिकार जो पोजेशन है बॉय का, वो फैमिली पर दिख रहा है, तो ये लड़के की फैमिली है। The boy whose family always support you is my friend, यानी कि जो बॉय है उसकी फैमिली हमेशा आपको सपोर्ट करती है, वो मेरा फ्रेंड है। तो यहाँ क्या दिख रहा है, यहाँ पोजेशन दिख रहा है बॉय का, किस पे पोजेशन दिख रहा है, फैमिली पे। ठीक है, तो Reema is the girl whose parents are poor. तो यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, गर्ल का जो पोजेशन है, गर्ल का अधिकार जो है, गर्ल का हक जो है, वो किस पे दिख रहा है, पेरेंट्स पे दिख रहा है, जो उसके पेरेंट्स है। तो यहाँ पे हुज क्या हो जाएगा, एक पोजेसिव यानी कि रिलेटिव हो जाएगा, RELATIVE PRONOUN हो जाएगा। रीमा इज द गर्ल, तो क्या दिख रहा है, गर्ल का जो पोजेशन उसके पेरेंट्स पे दिख रहा है, जिसके पेरेंट्स आर पुअर, यानी कि उसके, जिसके पेरेंट्स गरीब हैं। यहाँ पे देखते हैं हम नेक्स्ट सेंटेंस में, I have dog whose name is Tommy. तो यहाँ पे मेरे पास एक कुत्ता है जिसका नाम टॉमी है। तो यहाँ मेरा जो अधिकार है, मेरा अधिकार किस पे दिख रहा है, डॉग पे दिख रहा है जिसका नाम टॉमी है, उस वाले डॉग पे दिख रहा है जिसका नाम टॉमी है। तो हुज क्या करता है हमारा, हुज हमारा पोजेशन दिखाता है। ठीक है दोस्तों, तो ये आपके समझ में आ गया होगा अच्छे से। हुज क्या दिखाता है, पोजेशन। ये सारे सेंटेंस है, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो गाइज हम देखते हैं यूज ऑफ दैट। तो RELATIVE PRONOUN में दैट का प्रयोग कहाँ करते हैं हम, तो दैट का प्रयोग हम वहाँ करते हैं जहाँ पे एक से अधिक एंटीसीडेंट हो, क्या एक से ज़्यादा एंटीसीडेंट हो, या फिर दैट से पहले एक से अधिक एंटीसीडेंट हो, या दैट से पहले एक से अधिक सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट होते हैं, तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, दैट का प्रयोग करते हैं। अब कैसे करते हैं ये देखते हैं हम। और दोस्तों मैं बता, ये भी बता रहा हूँ कि दैट का प्रयोग जब सेंटेंस में ये सारे वर्ड्स आते हैं, कौन से? All, all, everything, nothing, the only, the same, any, the few, the little. अगर सेंटेंस में ये सारे सब वर्ड्स आते हैं तो भी हम क्या दैट का प्रयोग करेंगे। अब जैसे हम देखते हैं कि दो एंटीसीडेंट या फिर दो सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट के पहले आने से दैट का प्रयोग कैसे करते हैं, यानी कि अगर दैट से पहले दो हमारे एंटीसीडेंट आते हैं या फिर दो सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट आते हैं तो उससे पहले भी हम उस, उसके लिए भी हम दैट का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो दे, देखते हैं एग्जाम्पल के थ्रू। तो फर्स्ट एग्जाम्पल है हमारा the yoga teacher and his dog that are generally seen around. तो यहाँ पे दो ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट की बात की गई है, जैसे कि टीचर हमारा सब्जेक्ट हो गया एंड उसका डॉग हमारा ऑब्जेक्ट हो जाएगा। ठीक है, यानी हिज डॉग, उसका कुत्ता। तो यहाँ पे क्या है, दैट से पहले हमारे दो एंटीसीडेंट आ रहे हैं, तो ये फर्स्ट एंटीसीडेंट हो गया हमारा, द हिज डॉग हो गया हमारा सेकंड एंटीसीडेंट। क्या हो गया? सेकंड एंटीसीडेंट। तो अगर टीचर की बात करते हैं हम तो ये क्या हो जाता है, हमारा पर्सन हो जाता है, यानी ह्यूमन, ह्यूमन बीइंग। क्या हो जाता? ह्यूमन बीइंग। अगर डॉग की बात करते हैं तो ये कॉम्पिटिटिव इंग्लिश में जैसे हमने पहले बताया, डॉग के लिए हम हु का इस्तेमाल नहीं करते, विच का इस्तेमाल करते हैं। क्या होता है, ये नॉन लिविंग थिंग माना गया है, यानी कि नॉन ह्यूमन बीइंग माना जाता है डॉग हमारा कॉम्पिटिटिव इंग्लिश में। आप बोलचाल की भाषा में इसे कैसे भी यूज कर सकते हैं, लेकिन कॉम्पिटिटिव इंग्लिश में ये हमारा नॉन ह्यूमन बीइंग माना गया है। क्या? नॉन ह्यूमन बीइंग। तो इसके लिए हम विच यूज करते हैं। तो अगर एक की बात होती, डॉग की खाली बात होती, तो हम क्या करते, विच का इस्तेमाल करते। अगर टीचर की बात होती अकेले की, तो हम क्या करते, अगर सिंगल टीचर की बात होती तो हम हु का इस्तेमाल कर सकते थे। किसका? हु का इस्तेमाल कर सकते थे। तो यहाँ पे अब दोनों की बात हो रही है हमारी, टीचर की भी हो रही है और उसके कुत्ते की भी हो रही है, तो हम क्या यूज़ करेंगे यहाँ, तो हम यहाँ दैट का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ दो एंटीसीडेंट हैं, तो इसलिए हम दैट, दैट का इस्तेमाल करेंगे। अब सेकंड सेंटेंस देखते हैं, the man and his boy that were seen yesterday, यानी कि आदमी और उसकी बुक जो कल देखी गई थी। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, उस आदमी लिखा हुआ है यानी मैन और उसकी बुक। तो उसकी बुक के लिए हम अगर बुक होता हमारा खाली तो विच का इस्तेमाल कर सकते थे, क्योंकि ये तो नॉन ह्यूमन बीइंग है, नॉन लिविंग थिंग है, आपको दिख रहा होगा। मैन है, मैन हमारा ह्यूमन बीइंग है, क्या है, ह्यूमन बीइंग। तो हम मैन के लिए हु का इस्तेमाल कर सकते थे। तो यहाँ पे दो चीज़ दी हुई है, मैन और बुक, तो उसके लिए क्या करेंगे, यानी कि दो एंटीसीडेंट है हमारे, मैन फर्स्ट एंटीसीडेंट हो गया और बुक सेकंड एंटीसीडेंट हो गया, तो क्या इस्तेमाल करेंगे हम, तो यहाँ पे हम दैट का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, अगर सेंटेंस में दैट से पहले दो एंटीसीडेंट दिए हुए हों तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, दैट का इस्तेमाल करते हैं। अगर सिंगल होता है, मैन होता है, तो मैन के लिए हु का इस्तेमाल कर सकते हैं, बुक के लिए विच का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे अगर टीचर होता तो टीचर के लिए हम हु का इस्तेमाल कर सकते थे, डॉग के लिए विच का इस्तेमाल कर सकते थे, लेकिन यहाँ दोनों दिए हुए हैं तो हम क्या करेंगे, दैट का इस्तेमाल करेंगे। ऐसे ही यहाँ देखते हैं हम, थर्ड सेंटेंस में the girl and his bag that were found near the station, यानी कि लड़की और उसका बैग स्टेशन के पास पाया गया था या मिला था, ठीक है। तो हम क्या देख रहे हैं यहाँ पे, गर्ल और उसका बैग की बात हो रही है। तो गर्ल हमारा ह्यूमन बीइंग है, यहाँ क्या है, गर्ल हमारा ह्यूमन बीइंग है और बैग नॉन ह्यूमन बीइंग है। तो क्या करेंगे हम यहाँ पे दैट का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि आपको दिख रहा होगा अगर गर्ल होता हमारा तो गर्ल के साथ में हम हु का इस्तेमाल कर सकते थे यहाँ पे। और दो एंटीसीडेंट दिए हुए हमारे दैट से पहले, अगर दैट से पहले दो एंटीसीडेंट दिए होते हैं तो क्या करते हैं हम दैट का प्रयोग करते हैं, क्योंकि ये सेंटेंस में दो, दो एंटीसीडेंट यानी सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट से पहले बाद में जो है दैट का इस्तेमाल करते हैं हम। और इन सब इन सारे वर्डों के बाद हम क्या करते हैं, दैट का इस्तेमाल करते हैं। कौन कौन से वर्ड हैं हमारे, मैंने पहले बता दिया, जैसे कि all, everything, nothing, the only, the same, any, the, एक होता है एनी और एक द फ्यू, द लिटिल। इन सब वर्ड्स के साथ भी हम क्या करेंगे, इन, इन सब वर्ड के साथ भी हम दैट का प्रयोग करेंगे। तो इन सब सारे वर्डों के साथ में जब दैट का प्रयोग करेंगे तो उसके एग्जाम्पल देखते हैं हम किस तरीके से इनका यूज करेंगे। तो देखिए दोस्तों, ये कुछ वर्ड्स हैं हमारे जो उनसे मैंने लिखवाए थे, the all, nothing, everything, the same, the few, the only. इनके साथ में हमारा क्या होता है, हमारा दैट का प्रयोग होता है। क्या होता है, यूज ऑफ that. तो देखते हैं ऑल के साथ कैसे होता है। All the glitters is not gold, यानी कि हर चमकती हुई चीज़ सोना नहीं होती। तो यहाँ क्या है हमारा ऑल का, ऑल आया है तो हमारा दैट का प्रयोग होएगा। All the glitters that is not, यहाँ पे आएगा हमारा that, that is not glitters. तो यहाँ क्या हुआ है हमारा ऑल आया है, तो ऑल के साथ में हमारा क्या होगा, ये ऑल है तो ऑल के साथ में हमारा दैट का प्रयोग हुआ है, क्योंकि ऑल के साथ हमेशा सेंटेंस में दैट का प्रयोग होता है। ठीक है दोस्तों, तो अब देखते हैं एवरीथिंग। एवरीथिंग के साथ में दैट का प्रयोग कैसे होता है। I have given you everything that I had, क्या दैट आई हैड, मैंने वह सब कुछ दे दिया जो मेरे पास था। ठीक है, तो यहाँ पे क्या आया है एवरीथिंग, तो एवरीथिंग के साथ में क्या हुआ है, दैट का प्रयोग हुआ है हमारा। तो आपकी समझ में आ गया होगा दैट का प्रयोग क्यों हुआ है। हमेशा अगर सेंटेंस में एवरीथिंग आ रहा है तो उसके साथ में दैट का प्रयोग होगा। यहाँ तो अगर ऑल है, अगर ग्लिटर्स नहीं होता, अगर यहाँ पे मैन की बात की जाती, ह्यूमन बीइंग की बात की जाती, तो यहाँ पे हम विच का यानी कि हु का प्रयोग भी कर सकते थे, विच नहीं हु का प्रयोग भी कर सकते थे। यहाँ कहाँ पे, अगर यहाँ ग्लिटर्स की बात नहीं होती है, थिंग होगी हमारी। अगर यहाँ पे मैन की बात या ह्यूमन बीइंग की बात करते हैं तो यहाँ पे हम हु का प्रयोग भी कर सकते थे, लेकिन अब यहाँ पे ऑल द ग्लिटर्स का प्रयोग हुआ है, पूरा फ्रेज है कि इसके साथ में हम दैट का इस्तेमाल करेंगे। अब देखते हैं दोस्तों द सेम।
ठीक है, तो द सेम का, द फ्यू के साथ, सॉरी द फ्यू के साथ में कैसे दैट का यूज होता है। She got the few books that she lost, तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, द फ्यू लिखा हुआ है। ठीक है दोस्तों, तो द फ्यू लिखा हुआ है हमारा और यहाँ दैट का प्रयोग हुआ है। अगर वाक्य में कहीं भी यानी सेंटेंस में कभी भी, अगर कभी भी सेंटेंस में द फ्यू आ रहा है लिखा हुआ है तो उसके साथ में हमारा दैट का ही प्रयोग होगा, दैट ही रिलेट करेगा उससे। तो यहाँ पे हु, विच और हुम का प्रयोग नहीं हो सकता है क्योंकि द फ्यू आ रहा है। ठीक है दोस्तों, अब आगे देखते हैं हम। I have, I do nothing that can you hurt, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया जिससे तुम्हारे दिल को दुख पहुँचे या जिस-, जिससे आपको दुख पहुँचे। ठीक है, तो यहाँ पे नथिंग आ रहा है, तो नथिंग के साथ में हम क्या करते हैं, ये लिखा हुआ है नथिंग एवरीथिंग, तो यहाँ नथिंग आ रहा है तो नथिंग के साथ में हमारा दैट का प्रयोग होता है। ठीक है दोस्तों, तो नथिंग को दैट से रिलेट करते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं हम। दिस इज़ द ओनली, तो द ओनली के साथ भी हम क्या करते हैं, दैट का प्रयोग करते हैं, तो दैट इज, दैट ही इन्हें रिलेट करता है। This is the only medicine that can save her, यह केवल यही ऐसी एक मेडिसिन है जो उसे बचा सकती है। ठीक है, तो ये देखिए यहाँ पे द ओनली लिखा हुआ है और यहाँ दैट लिखा हुआ है। अगर कभी भी सेंटेंस में द ओनली आए तो वहाँ पे दैट ही रिलेट करेगा। ठीक है, उस वाक्य को, उस क्लो-, उन क्लोज को दैट ही रिलेट कर, रिलेट करेगा दोनों वाक्य को। ठीक है, अब देखते हैं आगे हम द सेम, द सेम में कैसे, कैसे द सेम को कैसे दैट रिलेट करता है। You have asked the same question that he etcetera, यहाँ कुछ भी आगे सेंटेंस बढ़ा सकते हैं आप। तो यहाँ पे क्या आ रहा है, द सेम आ रहा है, तो द सेम के साथ में हम दैट का प्रयोग करते हैं। ठीक है दोस्तों, अब एक स्पेशल बात हो रहा है, सुपरलेटिव डिग्री होती है हमारी, आपने पढ़ेंगे इसे आगे, सुपरलेटिव डिग्री। तो सुपरलेटिव डिग्री के साथ भी हमारा दैट का प्रयोग होता है। जैसे यह है, she is the most beautiful girl that I have seen, यानी कि वह एक मतलब बहुत ही अच्छी लड़की है जो मैंने देखी थी, या बहुत ही सुंदर लड़की है जो मैंने देखी थी। तो ये क्या है यहाँ पे, this is the most, most क्या होता है हमारा, मोस्ट सुपरलेटिव डिग्री है, तो सुपरलेटिव डिग्री में डिग्री के साथ हम दैट का प्रयोग करते हैं। ठीक है दोस्तों, अब आगे देखते हैं हम यूज ऑफ वाट। मैं आशा करता हूँ कि आपके यह समझ में आ गया होगा अच्छे से कि दैट का प्रयोग इन वर्ड्स के साथ में कैसे करते हैं। अगर आपके समझ में नहीं आया हो तो कमेंट करके बताएं, या फिर हमारे YouTube sorry Telegram channel VAP study point पर जाकर उसमें अपना Quary कर सकते हैं, आप उसमें आप अपना क्वेश्चन पुट कर सकते हैं और हम उसका आंसर देंगे। तो गाइस यूज ऑफ वाट, तो RELATIVE PRONOUN में वाट का प्रयोग कहाँ करते हैं हम ये देखते हैं। तो वाट का प्रयोग बेसिकली वाट की कोई, हम बेसिकली जो है वाट का प्रयोग कहाँ करते हैं, वाट का प्रयोग वाट का प्रयोग हम इंटेरोगेटिव PRONOUN के लिए करते हैं और इसकी कोई पहचान नहीं होती है, अपनी खुद की कोई पहचान नहीं है, तो वाट का प्रयोग हम रिलेट करने के लिए भी कर सकते हैं RELATIVE PRONOUN में। तो कैसे करते हैं, आई आई से what I mean, मैं वही कहता हूँ जो मेरे दिल में होता है। तो यहाँ पे ये रिलेट कर रहा है ना आई सा, यहाँ पे हमें मेरे कहने को रिलेट कर रहा है ये वाट, तो वाट हम रिलेट करने के लिए प्रयोग कर सकते हैं। You can wear whatever, you can wear whatever मतलब तुम कुछ भी पहन सकते हो जो तुम्हारे, जो तुम चाहते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम वाट का प्रयोग रिलेट करने के लिए भी कर सकते हैं और क्वेश्चन पूछने के लिए भी। तो आज हम यहीं पे अपनी क्लास समाप्त करते हैं और आगे मिलते हैं अगली वीडियो के साथ में। दोस्तों हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों।